दोस्तों, भारतीय टीम के अनुभवी सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा नए वनडे कप्तान बन चुके हैं। कोहली को कप्तानी से हटाकर हाल ही में रोहित शर्मा को कप्तान बना दिया गया। वनडे क्रिकेट में अब हो सकता है कि रोहित शर्मा अगले कुछ सालों तक लगातार कप्तानी करें। वहीं रोहित शर्मा पहले से ही टी ट्वेंटी के कप्तान तो बनाए जा चुके हैं, लेकिन रोहित शर्मा खुद पैंतीस साल के होने जा रहे हैं। ऐसे में वो कितने समय और कप्तानी करेंगे, ये बड़ा सवाल होगा। रोहित की बात करें तो दो हज़ार तेईस के विश्व कप में तो उनका कप्तान बने रहना तय है, लेकिन रोहित शर्मा के बाद भारतीय टीम का कप्तान कौन होगा ये भी जानना जरूरी है। अगर मौजूदा खिलाड़ियों को देखें तो आपको बताते हैं वो तीन नाम जो रोहित के बाद भारतीय टीम के कप्तान बन सकते हैं। ऋषभ पंत। भारतीय टीम के विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत अब टीम के एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी बन चुके हैं। पंत ने पिछले कुछ समय में भारतीय टीम में खास जगह बना ली है, जो तीनों ही फॉर्मेट में लगातार खेल रहे हैं। पंत में अब बल्लेबाजी में जिम्मेदारी दिखने लगी है। इसके अलावा ऋषभ पंत ने आईपीएल में अपनी कप्तानी से भी प्रभावित किया है। दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी करने के दौरान पंत ने जो कप्तानी कौशल दिखाया है, उससे तो माना जा सकता है कि उनमें रोहित शर्मा के बाद भारतीय टीम की कप्तानी करने की काबिलियत है। के एल राहुल। भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार बल्लेबाज के एल राहुल मौजूदा समय में सबसे बेहतरीन योगदान दे रहे हैं। भारतीय टीम में के एल राहुल ने पिछले अट्ठारह महीनों में हर फॉर्मेट में जगह बना ली है, जो लगातार प्रभावशाली योगदान दे रहे हैं। राहुल अब काफी परिपक्व हो चुके हैं, ऐसे में उन्हें हाल ही में टी ट्वेंटी में कप्तान बना दिया है। विराट कोहली को वनडे कप्तानी से हटाने के बाद रोहित शर्मा के डिप्टी के रूप में राहुल बनना तय है। राहुल पिछले दो सीजन में पंजाब किंग्स की कप्तानी भी कर रहे हैं। ऐसे में राहुल यहां पर रोहित शर्मा के बाद कप्तान बनने के सबसे प्रबल दावेदार हैं। श्रेयस अय्यर। भारतीय क्रिकेट टीम में युवा स्टार खिलाड़ी छाए हुए हैं, जिसमें कुछ नाम तो ऐसे हैं जो कप्तानी के सबसे खास दावेदार हैं। इनमें से एक नाम किसी से छुपा नहीं है, वो है श्रेयस अय्यर। भारत का यह बल्लेबाज टीम इंडिया में अपनी जगह को समय के साथ निश्चित करता रहा है। अय्यर ने टेस्ट टीम में भी जगह बना ली है। अय्यर दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी करते हुए बहुत ही प्रभावशाली रहे थे। ऐसे में अय्यर को भी अगर रोहित शर्मा के बाद वनडे और टी ट्वेंटी की कप्तानी की रेस में माना जाए तो गलत नहीं होगा।